belly fat यानी कि पेट के चारों तरफ का वो हिस्सा जहां पर फैट रह गया है उसे कम कैसे करें। क्योंकि फ्रेंड्स ज़्यादातर मामलों में डिलीवरी होने के बाद अधिकांश महिलाओं की ये समस्या होना कॉमन है कि उनकी पूरी बॉडी का जो फैट है वो तो कम हो जाता है, जैसे उनके चेहरे की सूजन, उनके हाथों की सूजन, उनके ब्रेस्ट का साइज, उनके थाइज का साइज, उनके हिप्स का साइज, इन सब का जो साइज है वो नॉर्मल हो जाता है, लेकिन रह जाता है उनका पेट पर जमा जो फैट है वो। क्योंकि फ्रेंड्स मुझे काफ़ी दिनों से कई सारे कमेंट आ रहे हैं जिन महिलाओं की अभी हाल ही में डिलीवरी हो गई है या एक आध महीने पहले डिलीवरी हुई थी, वो मुझे बार-बार कमेंट करके बोल रही हैं कि मैम अब तो हमारा बेबी भी बाहर आ गया है, लेकिन अभी भी ऐसा क्यों लगता है जैसे कि हमारी Pregnancy को अभी पांचवा या सातवां महीना रनिंग में है, हमारा पेट बहुत बड़ा नजर आता है। क्योंकि फ्रेंड्स कई सारे मामलों में ऐसा ही होता है, आपकी डिलीवरी होने के बाद आपकी पूरी बॉडी का जो फैट है वो तो चला जाता है, लेकिन रह जाता है आपके पेट पर जमा चर्बी, और ये जो चर्बी है वो जाने का नाम ही नहीं लेती है। तो फ्रेंड्स आज का वीडियो आपके लिए बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि आज के वीडियो में आपको कुछ ऐसे आसान से टिप्स बताने वाली हूँ जिनकी मदद से आप कुछ ही हफ्तों में अपने पेट पर जमा फैट को बड़ी ही आसानी से और घरेलू तरीके से कम कर सकते हैं। अगर आपकी हाल ही में डिलीवरी हुई है या आपकी डिलीवरी को एक या दो महीने हो गए हैं और आपके पेट पर जो जमा चर्बी है वो दूर होने का नाम ही नहीं ले रही है, आपका पेट एकदम से लटका हुआ सा नजर आता है और अभी भी आपका जो फैट है वो जाने का नाम नहीं ले रहा है, तो फ्रेंड्स अगर आप अपने belly fat को घरेलू तरीकों से और बहुत ही आसानी से कम करना चाहते हैं, साथ ही इसके कोई भी साइड इफेक्ट ऐसे ना हो जिससे कि आपके बच्चे पर या फिर आपके ब्रेस्ट फीडिंग पर किसी भी तरह का बुरा असर हो, तो आप वीडियो में अंत तक बने रहें। और फ्रेंड्स वीडियो पसंद आता है तो आप चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो चलिए अब जान लेते हैं उन आसान से टिप्स के बारे में। belly fat को कम करने के टिप्स जानने से पहले आपका सबसे पहले ये जानना जरूरी है कि डिलीवरी होने के बाद आपकी पूरी बॉडी का जो फैट है वो कम हो जाता है, लेकिन पेट पर जमा चर्बी क्यों रह जाती है, इसके पीछे क्या कारण है। Pregnancy के दौरान धीरे-धीरे जब आपके पेट में आपके बच्चे का साइज बढ़ता है तो इससे क्या है कि आपका गर्भाशय बढ़ता है, आपके पेट की जो मसल्स हैं, आपके पेट की जो स्किन है वो भी एकदम से उनका साइज बढ़ना शुरू हो जाता है। आपके पेट में एमनियोटिक फ्लूइड, प्लेसेंटा का साइज बढ़ता है, इनकी मात्रा बढ़ती है, तो इससे क्या है कि आपकी जो स्किन है वो फ्लेक्सिबल हो जाती है, आपकी स्किन में स्ट्रेचिंग होती है, जिससे कि आपके पेट के साइज बढ़ने के साथ साथ आपकी स्किन भी एकदम से लूज हो जाती है।
और फ्रेंड्स
डिलीवरी होने के बाद जब आपका बच्चा बाहर आ जाता है, आपकी प्लेसेंटा बाहर आ जाती है और एमनियोटिक फ्लूइड भी बाहर निकल जाता है, तो उसके बाद भी आपकी जो लूज हुई स्किन थी ना, आपका गर्भाशय बढ़ा था, आपके मांसपेशियां, आपके पेट की मांसपेशियां और स्किन में जो खिंचाव आया था, वो जो स्किन है वो लटकी हुई सी रह जाती है। और डिलीवरी होने के लगभग डेढ़ से दो महीने के बाद आपका जो यूट्रस का साइज बदल गया था वो भी अपने नॉर्मल पोजीशन में आ जाता है।
लेकिन
लेकिन बेली पर फैट जो जमा है वो जमा ही रह जाता है, ये जाने का नाम ही नहीं लेता है और पेट एकदम से लदका लदका नीचे लटका हुआ सा बहुत बुरा नजर आता है। तो चलिए अब जान लेते हैं उन टिप्स के बारे में जिनकी मदद से आप Pregnancy के बाद कुछ ही हफ्तों में यानी कि एक से दो हफ्ते में ही आप इन तरीकों को अगर अपनाते हैं तो इनका असर आप अपनी belly fat पर देख सकते हैं। सबसे पहला तरीका है कि डिलीवरी होने के कुछ दिनों के बाद से ही आपको अजवाइन के पानी का इस्तेमाल जरूर करना है। जी हाँ फ्रेंड्स, अजवाइन जो होती है ना वो belly fat को कम करने में रामबाण का काम करती है। अजवाइन क्या है कि अगर आप डिलीवरी होने के बाद अजवाइन का सेवन करते हैं तो ये आपके मेटाबॉलिज्म को बढ़ा देता है, जिससे कि आपके जो मसल्स हैं वो मजबूत होना शुरू हो जाती है और आपका जो फैट है वो रेड्यूस होना शुरू हो जाता है। इसको इस्तेमाल करने का सही तरीका ये है कि आपको रात के समय या फिर दिन में भी आप चार से छह घंटे के लिए एक चम्मच अजवाइन को एक गिलास पानी में भिगो दें और लगभग पाँच से छह घंटे के बाद इस पानी को आपको ले लेना है। आप चाहें तो इस अजवाइन के पानी को छानकर ऐसे ही यूं ही नॉर्मल पानी भी पी सकती हैं और अगर आप और भी तेजी से अपने belly fat को कम करना चाहते हैं तो आप इस पानी को लगभग दो से तीन मिनट के लिए अच्छी तरह से उबाल लें और जब ये पानी गुनगुना सा हो जाए तो आपको इस पानी को छानकर सिप सिप करके एक गिलास पानी को आराम से दिन में दो बार जरूर पीना है। क्योंकि फ्रेंड्स अगर आप belly fat को जल्दी रिड्यूस करना चाहते हैं तो आपको इस पानी का सेवन दिन में दो बार जरूर करना है।
क्योंकि
फ्रेंड्स अजवाइन जो है ना वो belly fat को कम करने के लिए आपके शरीर में जादू का काम करता है। और फ्रेंड्स आपने भी देखा होगा, अगर आप गांव से बिलोंग करती हैं तो गांव में आपने देखा होगा कि जब आ, किसी भी महिला की डिलीवरी हो जाती है तो उनकी सास है या दादी सास है वो चारपाई पर बिठाकर आग पर अजवाइन डालकर उन्हें आपके प्राइवेट पार्ट यानी आपको चारपाई पर बिठा देती हैं और आपको आपके कपड़ों को हटाकर आपको उस जो आग पर डली हुई अजवाइन है उसकी धुमी लेने के लिए कहती हैं। उससे क्या होता है कि आपके यूट्रस पर जमा जो फैट होता है ना वो कम हो जाता है, आपका यूट्रस का साइज जो होता है वो नॉर्मल साइज में आ जाता है और ये जो प्रोसेस है वो आपके belly fat को कम करने में भी काफी मदद करती है। तो पुराने जमाने से अजवाइन का इस्तेमाल भी इसी तरीके से किया जाता था। दूसरी सबसे बेस्ट चीज जिसे आप बड़ी ही आसानी से कर सकती हैं वो है डिलीवरी होने के बाद आपको अपने बच्चे को ज्यादा से ज्यादा ब्रेस्ट फीडिंग करानी है। क्योंकि फ्रेंड्स ब्रेस्ट फीडिंग जब आप कराते हैं ना तो उस समय क्या होता है कि आपकी बॉडी से लगभग 500 कैलोरीज बर्न होती हैं और अगर आप लगातार ऐसे दिन में कम से कम 10 से 12 बार अपने बच्चे को ब्रेस्ट फीड कराती हैं और इस प्रोसेस को आप लगातार कराती रहती हैं तो इससे भी आपके belly fat को रेड्यूस करने में काफी हद तक आपको मदद मिलती है। तीसरा सबसे आसान तरीका है जिससे आप अपने belly fat को लगभग एक से दो हफ्ते के अंदर ही एक से दो इंचेस कम कर सकती हो, वो है डीप ब्रीदिंग एक्सरसाइज।
जी हाँ फ्रेंड्स, डीप ब्रीदिंग एक्सरसाइज जो है ना, इसको आप नॉर्मल डिलीवरी होने के जस्ट 1 से 2 दिन के बाद भी करना शुरू कर सकती हैं। और अगर आपकी सिजेरियन डिलीवरी हुई है तो आप जब आपकी हॉस्पिटल से छुट्टी हो जाती है, उसके लगभग आपकी डिलीवरी हुई है उसके 5 से 6 दिन के बाद आप इस एक्सरसाइज को बड़ी ही आसानी से कर सकते हैं। इस एक्सरसाइज को करने का सबसे आसान तरीका यह है कि आपको अपने बेड पर बड़ी आसानी से अपने पैरों को क्रॉस करके यानी कि आलती पालती मारकर बैठ जाना है और आपको लॉन्ग ब्रीथिंग करनी है। इसके साथ ही आप अनुलोम विलोम भी कर सकती हैं, जैसे कि आपको एकदम से गहरी सांस अंदर की तरफ खींचनी है और फिर धीरे से छोड़ते हुए रिलैक्स कर लेना है। ऐसा अगर आप 20 से 25 बार लगातार करती रहती हैं, यानी कि 20 से 25 बार आपको लगातार हर दिन करना है। आप चाहें तो इसे दिन में 2 बार भी कर सकती हैं, 3 बार भी कर सकती हैं, अगर आप अपने belly fat को जल्दी से रिड्यूस करना चाहती हैं तो। इन 3 तरीकों की मदद से आप अपने belly fat को डिलीवरी होने के बाद लगभग 1 से 2 हफ्तों के अंदर ही कम कर लोगे। तो फ्रेंड्स, आप इन 3 तरीकों को जरूर अपनाएं और अगर इन 3 तरीकों को अपनाने के बाद डिलीवरी होने के बाद आपका जो पेट लटका हुआ है, belly fat पर जो चर्बी सी जमा हो गई है, फैट जो जमा हो गया है, उसमें थोड़ा बहुत भी आपको अंतर नजर आता है तो प्लीज मुझे कमेंट में जरूर बताएं। और फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। साथ ही मेरे चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।